हरियाना के जीत के गाउं घिमाना की ग्राम पंचायत ने नई और सकरात्मक पहल की है दरसल सडक सरक्षवा के लिए गाउं घिमाना की दोनों एंट्री पॉइंट पर 25 हेलमेट रखवाई गए हैं ताकि गाउं से अगर कोई व्यक्ति पाइक पर बाहर जा रहा है तो इन हेलम रखवाई हैं लेडी जो जैंट्स दोनों परकार के जो भी मतलव बार जाए तो एलमेट डालके चला जाए और एंट्री के लिए एक रजिस्टर रखा हुआ है वहां पर एंट्री डाल जाए और दोबारा जब वापीस आए तो वह एलमेट वहीं पर रख जाए यह सडक पहत हाथसों से सडकी खून से लाल ना हो और सडक हाथसे में किसी की जान ना जाए इसलिए ग्राम पंचायत ने ये पहल की है सडक सुरक्षा को लेकर घिमाना गाओं की सरपंच कवीता ने बैठक का आयोजन किया जिसमें काफी लोग पहुचे इसमें युवाओं को हैलमेट पहनने की शपत भी दिलाए गई यही नहीं गाओं में युबाओं की टीम का गठन किया गया ये टीम सड़क सुरक्षा को लेकर लोगों को जागुब करेगी युबाओं को सफत दिलवाई थी इसके लिए कि वो बगार एलमेट के मतलओ बार ना जाई इसके लावा गाओं में जितने भी साइकन, ट्रेक्टर, ट्रॉली समेच सभी वाहनों पर रिफ्लेक्टर टेप लगाई गई है ताकि धुन्द और अंधेरे में आगे वाहन दिखाई दे सके वहीं ग्रामिनों से भी सरपंच की सपहल को पूरा सहयोग देने की अपील की गई है तो हमने हमारे गाओं से यह चीज एक स्टार्ट की है कि गाओं में जितने भी वाहन है ऐसे जिनके पिछे कुछ भी रिफ्लेक्टर नहीं कर सकता उस पर रिफ्लेक्टर टेप लगवाई है जिससे कहीं ने कहीं वो कोई थोड़ा मोटा तो बचाव करेंगी सडक सुरक्षा को लेकर सरपंच के उठाए गई इस कदम को लेकर हर कोई तारीफ कर रहा है सडक सुरक्षा को लेकर अगर हर कोई ऐसे ही जागरुक हो तो सडक दुर घटना में कमी लाई जा सकती है जीन से परमजित पवार सूर्य समाचार